Hello everyone, today I am going to discuss SQL, Structured Query Language. Structured query language को डायरेक्टली स्टार्ट करने से पहले हम ये समझेंगे कि स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज का यूज़ हम करते क्यों हैं, क्या ये अदर प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस से डिफरेंट है या उन्हीं लैंग्वेजेस की तरह ही कोई लैंग्वेज है। कौन सी लैंग्वेज? जो लैंग्वेजेस अभी तक आप सुनते आए हो, लाइक सी लैंग्वेज हो गई या फिर सी प्लस प्लस हो गई या फिर आप कह सकते हैं जावा हो गई, पी एच पी हो गई, पाइथन हो गई, ये सारी लैंग्वेजेस। तो ये सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस होती हैं जिनको हम यूज़ करते हैं, कोड क्रिएट करते हैं, ठीक है, प्रोग्रामिंग करते हैं। तो यहाँ पर जो लैंग्वेज आप पढ़ने जा रहे हो वो डेटा से रिलेटेड है, जबकि ये सारी languages C, C plus plus, Java, ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस हैं। हालांकि इनका भी काम डेटा से ही होता है, लेकिन these languages are not specially for data, right. ये सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के लिए यूज़ होती हैं। तो हमें ये भी अपने दिमाग में रखना है कि एसक्यूएल इन, इन प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस से कैसे डिफरेंट है, ठीक है। तो इसको हम एक एग्जाम्पल के हेल्प से समझ लेते हैं। यहाँ पर मैं एग्जाम्पल लेती हूँ, लाइक हम सभी फेसबुक यूज़ करते हैं या नहीं भी यूज़ करते हैं तो जानते हैं हम। अगर हम यहाँ पर एज अ यूज़र बिहेव करें, लाइक एक यूज़र है जो फेसबुक यूज़ कर रहा है, ठीक है, या यूज़ करता है, तो यहाँ पर जब भी आपको फेसबुक यूज़ करना होता है आप सिंपली क्या करते हो, एप्लीकेशन ओपन करते हो। कौन सी एप्लीकेशन? फेसबुक की, ठीक है। तो ये आपने ओपन कर ली फेसबुक। अब फेसबुक है क्या? तो जो कंप्यूटर साइंस को बिलोंग करते हैं जो भी लोग, वो जानते हैं कि फेसबुक क्या होता है, एक तरह की एप्लीकेशन है, ठीक है। अब उस एप्लीकेशन को किस में डेवलप किया गया है, तो ये भी हम में से कई लोग जानते हैं कि उसको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यूज़ की गई होगी और साथ में क्वेरीज को भी इंक्लूड करते हैं। और क्वेरीज के लिए हम क्या करते हैं, एसक्यूएल यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये तो एप्लीकेशन हो गई। अब ये एप्लीकेशन से आप क्या करते हैं, मान लीजिए आप न्यू यूज़र हो तो आप अपनी आईडी क्रिएट करोगे, अपनी प्रोफाइल बनाओगे, अपनी डीपी लगाओगे और भी इमेजेस अपलोड करोगे, यही सारा काम करोगे। तो आपकी जो, जो डेटा है ये कहीं ना कहीं स्टोर हो रहा है, ठीक है, ये कहीं ना कहीं सेव है। तो कहाँ पे सेव होता है, तो इसका डिस्कशन हम पहले भी कर चुके हैं कि जो भी यूज़र का डेटा होता है वो डेटाबेस में सेव होता है, ठीक है। तो यूज़र से रिलेटेड जितनी भी फाइल्स होगी वो कहाँ पे स्टोर होंगी, वो डेटाबेस में स्टोर होंगी, ठीक है। यहाँ पर हम इसको मान लेते हैं ये डेटाबेस है, ये स्टोर हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर ये फाइल्स के फॉर्म में डेटा स्टोर रहता है। इसका सॉरी डिस्कशन हम पहले भी कर चुके हैं डेटाबेस, ठीक है। और ये फाइल्स हैं, file number one two three four five, ऐसे करके आप समझ सकते हैं। तो आपने जो डेटा मेंटेन किया था वो यहाँ पे स्टोर है, और अगर आपको अपनी प्रोफाइल देखनी है, जितनी बार भी आप प्रोफाइल ओपन करते हो तो यहीं से डेटा यूज़र को डिस्प्ले किया जाता है, ठीक। लेकिन आपने यहाँ पर जो एप्लीकेशन क्रिएट की गई है इसको तो समझ लिया, लेकिन यहाँ पर जो डेटाबेस है क्या इसको भी मैनेज करना होता है? हाँ बिल्कुल इसको मैनेज करते हैं, ठीक है। तो ये जो डेटा स्टोर्ड है इसको मैनेज के मैनेज करने के लिए हम यूज़ करते हैं DBMS। आप अगर मेरी प्रीवियस वीडियोस देखेंगे तो उसमें आपको ये कंसेप्ट ज़रूर मिलेगा। मैंने आपको एक्सप्लेन किया हुआ है कि DBMS एक्चुअली में क्या होता है और डेटा क्या होता है, डेटाबेस क्या होता है, राइट। अब देखिए DBMS क्या है, एक तरह का मैनेजमेंट सिस्टम है, एक तरह का सॉफ्टवेयर है जो डेटा को मेंटेन करता है, ठीक है। लेकिन हमें क्या समझना है कि SQL कहाँ पे लाई करती है। तो देखिए DBMS हम मान लेते हैं यूज़र और डेटाबेस के बीच में काम करता है, ठीक है। ये DBMS कह लीजिए या फिर RDBMS भी कह सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर RDBMS लिख रही हूँ। RDBMS का मतलब क्या होता है? Relational database management system. Means एक ऐसा सिस्टम, एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो टेबुलर फॉर्मेट को सपोर्ट करता है। मींस जो डेटा होता है उसको टेबल्स के फॉर्म में स्टोर करता है, या फिर आप कह लीजिए कि वो इस तरह का व्यू देता है, लुक देता है कि हाँ यूज़र को लगे कि जो फाइल्स हैं वो टेबल के फॉर्मेट में स्टोर हुई हैं, ठीक है। हालांकि जो लास्ट यूज़र होता है, जैसे यहाँ पर जो यूज़र देख रहे हैं आप, ठीक है, ये यूज़र है, इसको तो इससे भी मतलब नहीं होता भाई हमें क्या मतलब है कि हमारा डेटा कैसे स्टोर हुआ है, हमारा डेटा स्टोर है, बस इतना ही हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है। हमें जब हमारा डेटा चाहिए हमें मिल जाना चाहिए। तो RDBMS क्या करता है, यहाँ पर जो ये सॉफ्टवेयर है ये डेटा को कैसे स्टोर करना है ये मेंटेन करता है। तो इस मेंटेनेंस के लिए हमें यूज़ करनी होती है एक language, and that language is SQL, structured query language, right. देखिए RDBMS क्या होते हैं। अच्छा, एक कंफ्यूजन आपके माइंड में नहीं रहनी चाहिए, जैसे मैंने यहाँ DBMS लिखा हुआ है और ये RDBMS है। अगर हम DBMS की बात करें तो DBMS एक कंसेप्ट होता है, एक एक तरह से थ्योरी है जो पूरा आपको एक्सप्लेन करती है, डेटा से रिलेटेड सारे कंस्ट्रेंट्स को बताती है कि डेटा को नॉर्मलाइज कैसे करते हैं, डेटा की सिक्योरिटी कैसे मेंटेन करते हैं, राइट। लेकिन अगर हम R D B M S की बात करें तो R D B M S एक तरह का मॉडल है, ठीक है। मॉडल मीन्स हम टेबुलर फॉर्मेट में डेटा मेंटेन करते हैं, राइट। तो यहाँ पर जो हम R D B M S की बात करते हैं, R D B M S एक सॉफ्टवेयर तो है ही, तो R D B M S के एग्जाम्पल्स मैं आपको दे दूँ, जैसे ओरेकल, ओरेकल के कई सारे वर्जन्स आते हैं, टेन जी हो गया, इलेवन जी हो गया और भी कई सारे। इसी तरह से my S Q L, S Q L server, इस तरह से कई सारे R D B M S हैं। R D B M S या फिर आप आ, समझ लें कि ऐसे सॉफ्टवेयर जो डेटाबेस को हैंडल करते हैं या डेटा मेंटेन करते हैं सिंपली, तो ये सॉफ्टवेयर्स यूज़ करते हैं। तो मान लीजिए आपने कहा हमें डेटा मेंटेन करना है, ठीक है, या फिर आप ऐसा सोच सकते हैं कि ये फेसबुक की एप्लीकेशन हमने बना ली है और अब हमें फेसबुक का डेटा मेंटेन करना है, ठीक है। तो हमको बताया गया कि हम एक मॉडल यूज़ करेंगे। मॉडल का डिस्क्रिप्शन भी मैं ऑलरेडी दे चुकी हूँ, मॉडल क्या होते हैं, कितने तरह के होते हैं, वो भी मेरी प्रीवियस वीडियोस में है, आप जाके देख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने रिलेशनल मॉडल यूज़ किया है। एक तरह का मॉडल होता है कि हम किस तरह से डेटा मेंटेन करेंगे, वो तरीका बताता है हमें। तो यहाँ पर हमने रिलेशनल मॉडल यूज़ किया है, ठीक है। तो यहाँ पर जो एप्लीकेशन बनी हुई है, ये जो एप्लीकेशन है, इसके थ्रू जो डेटा जाएगा उसको हमें कैसे स्टोर करना है, ठीक। तो इसके लिए हमें बताया गया कि ठीक है आपको एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है, तो हमने इंस्टॉल कर लिया ओरेकल। अब ओरेकल इंस्टॉल करने के बाद हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम वो डेटा स्टोर कैसे होगा, कितनी टेबल्स बनानी होंगी, ये सारी चीज़ें कौन करेगा? ये एक्चुअली में ओरेकल ही करेगा, लेकिन ओरेकल में भी हमें कुछ करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? क्वेरीज लिखनी पड़ेंगी, और वो क्वेरीज किस में लिखते हैं? SQL में लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर SQL का रोल आता है कि हमने यूज़ जो भी सॉफ्टवेयर किया हो उसमें हम SQL के थ्रू क्वेरीज लिखते हैं। कैसी क्वेरी लिखते हैं कि भाई यूज़र ने जो डेटा दिया है उसको हम कैसे स्टोर करेंगे, ठीक। तो SQL के थ्रू हम क्वेरीज लिखते हैं कि इस डेटा को अपडेट करना है, इस डेटा को चेंज करना है, या फिर पर्टिकुलर डेटा को डिलीट करना है, राइट, या फिर कोई नई टेबल बनानी है। तो इस तरह की क्वेरीज हम यहाँ पर मेंटेन करते हैं, जिसके लिए हमें SQL यूज़ करनी होती है।
राइट। तो अब मेरे ख्याल से आपको कुछ आइडिया लग गया होगा कि ठीक है भाई, यहाँ पर फेसबुक यूज़र है, वो वेब एप्लीकेशन यूज़ कर रहा है, जो भी जो भी एप्लीकेशन बनाई गई है, और यहाँ पर जो SQL यूज़ होती है ना, वो एक तरह से आप कह सकते हैं सिंपल क्वेरीज होती हैं। जो क्वेरीज मान लीजिए आप इफ़ में कुछ ऐसी कंडीशन लगाना चाहते हैं या फिर प्रोग्राम्स के अंदर ऐसी कंडीशन लगाना चाहते हैं जो डेटा से रिलेटेड है, तो सिंपल क्वेरीज यहाँ पर भी आप यूज़ करते हो। लेकिन जो एक तरह से डेप्थ में जो क्वेरीज लिखी होती हैं या आपने अच्छी खासी क्वेरीज जो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स क्वेरीज होती हैं, वो कहाँ पर यूज़ करनी है? RDBMS में यूज़ करनी है। तो यहाँ पर हम सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हैं और उस सॉफ्टवेयर में SQL के हेल्प से डेटा को मेंटेन करते हैं, ठीक है। इसलिए हमें SQL को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज के लेक्चर में मैंने आपको बताया कि आप एक तरह से इमेजिन कर पाओ कि ठीक है, जब भी हम कोई सॉफ्टवेयर डेवलप करेंगे तो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट एक अलग टास्क होगा और डेटाबेस मैनेज करना एक अलग टास्क होगा, एक तरह से एक अलग मॉड्यूल होगा जिसमें हम SQL यूज़ करेंगे, ठीक है। कई बार प्रोग्रामर सारी ही चीज़ें करते हैं, कई बार कंपनीज़ में अलग-अलग टास्क दिए जाते हैं, तो उस तरह से चीज़ों को हैंडल किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको इमेज क्रिएट करना ज़रूरी था कि हाँ SQL हम कहाँ यूज़ करेंगे, राइट। तो I hope आपको इतना तो क्लियर हो गया होगा। अब नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको SQL की हिस्ट्री और SQL है क्या, राइट, उसकी क्या कैटेगरीज होती हैं वो डिस्कस करूँगी। बाकी आपको अगर इसमें कुछ भी समझ में आया हो, एक भी पॉइंट अगर आपको क्लियर हुआ हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को। अगर आप लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं तो इससे हमें समझ में आता है कि ठीक है वीडियो फ्रूटफुल है और हमें इस तरह के वीडियोस और बनाने चाहिए। लाइक या सब्सक्रिप्शन नहीं मिलता है तो हमें समझ में आता है कि नहीं, इस तरह के वीडियोस बनाने बंद कर देने चाहिए, ठीक है। तो तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए। Thank you.